एक हसरत सुकून से जीने की किन राहों से लेकर आई है। कभी मैं भीड़ का हिस्सा थी, अभी ज़िम्मे आई तन्हाई है। दर्द दिल की दास्तां सुनने का शौक रखता कौन है। खिलखिलाहट जाने क्यों थम सी गई, बस सन्नाटा है, पसरा देखो मौन है। तेरे चेहरे की मुस्कान बनने की मेरी हर कोशिश ने कीमत चुकाई है। दिल पे भी चोट खाई है, पर बात समझ में आई है कि एक हसरत सुकून से जीने की किन राहों से लेकर आई है। Hello everyone, welcome back to shape up your life. Mental health की हालत ख़राब होने से पहले अगर हमें ये समझ आ जाए कि किसी भी सिचुएशन में दिमाग को शांत कैसे रखना है, तो समझ लीजिए आपको अब कोई डर नहीं, क्योंकि अपनी फिजिकल, मेंटल और इमोशनल हेल्थ को प्रोटेक्ट करने के लिए आप खुद ही सेफ गार्ड बन सकते हैं और अपने लिए एक ऐसा इन्वायरमेंट क्रिएट कर सकते हैं जिसमें खुद को ग्रो करते हुए आप एक मीनिंगफुल लाइफ एंजॉय करेंगे। मैं तो क्या, कोई भी तब तक पीसफुल माइंड की इंपॉर्टेंस को जान ही नहीं सकता जब तक उसने अपनी लाइफ का लोअर से लोअर फेज ना देखा हो। कैसी है वो लाइफ जहाँ अपने लिए कोई एक्शन लेने के लिए आपको फ्रीडम ही नहीं? गिल्ट नहीं होता कभी कि कैसे हर छोटी से छोटी चीज़ के लिए अप्रूवल लेने का वेट करना पड़ता है? कोई बात पूछने के लिए इस तरह से डरना कि जैसे कोई क्राइम करने के लिए परमिशन मांग रहे हो। कॉन्स्टेंटली एक टॉक्सिक साइकिल में हम खुद को पुश करते रहते हैं, खुद को स्टक कर लेते हैं जब तक हमारे इमोशंस बर्न आउट नहीं हो जाते। क्यों? ताकि हम दूसरों को खुश कर सकें। हर किसी की ज़रूरत के लिए यस कहना बिना कोई रिगार्ड हासिल किए एग्जॉस्टिंग होता है ये सब और मेंटली ड्रेन हो जाते हैं आप। लेकिन जब ये रियलाइज़ हो जाए कि बस लोगों की परमिशन लेना या उन्हें खुश करने से कहीं आगे है ये ज़िंदगी, तो आप अपने पीस ऑफ माइंड को प्रोटेक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं। चलिए आपके साथ कुछ स्टेप्स शेयर करती हूँ जिनसे मुझे समझ में आया कि अपने माइंड को हर हालत में पीसफुल कैसे रखना है। एक पूरी डिटेल्ड वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की है कि How to say no, क्योंकि कहीं कोई और डिसअपॉइंट ना हो जाए इसीलिए हम हर उस चीज़ के लिए यस कह दिया करते हैं जो खुद करना भी नहीं चाहते। हम गिनती नहीं कर सकते कि लाइफ में कितनी बार हमने ना चाहते हुए भी हाँ कहा है, और जितनी बार भी हम ना चाहते हुए दूसरों के लिए हाँ कहते हैं उतनी बार हम खुद के लिए नो कहते हैं, अपनी ज़रूरतों को नो कहते हैं और अपनी mental health को भी। तो इतना हेजिटेट होने की ज़रूरत नहीं होती। इस पॉइंट को समझिए। अगर आपकी एक नो किसी को निराश कर देती है और वो ये भी याद नहीं रखे कि आपने यस कितनी बार कहा, तो इट्स बेटर कि आप बार बार नो कहिए, क्योंकि जो लोग आपको अंडरस्टैंड करते हैं, प्यार करते हैं, आपकी वेलबींग की केयर करते हैं, वो आपकी नो को भी रिस्पेक्ट करेंगे।
सो नो कहने से आपसे वो संस्कारी बहू वाला टैग कोई वापस नहीं ले लेगा जो आपको कभी दिया ही नहीं गया। So don't worry. Negative thinking इतनी बुरी तरह से हम पे रूल करती है कि हमें भी पता नहीं चलता कि हम नेगेटिव सोच रहे हैं, क्योंकि ऐसी थॉट्स के साथ हम नॉर्मलाइज हो जाते हैं। इसीलिए जो बात मैं हमेशा कहती हूँ कि हम सबको अपनी थॉट्स को ऑब्जर्व ज़रूर करना चाहिए। दिन में कई बार चेक कीजिए कि माइंड में क्या चल रहा है और उसे आप किस कैटेगरी में डालेंगे, नेगेटिव और पॉजिटिव। क्या चेंज कर सकते हैं, कैसे चेंज कर सकते हैं। बहुत इजी होता है खुद को ऐसी सोच के ट्रैप में डाल देना जो घंटों के लिए आपके काम और मूड दोनों को ख़राब कर देगी। हमें ये सीखना पड़ेगा कि चेक करने के बाद किस तरह से इन थॉट्स को जाने देना है ताकि मन शांत हो जाए। जब मैंने मेडिटेशन करना स्टार्ट किया तो मुझे लगता था कि ध्यान लगाना मतलब अपने माइंड को टोटली खाली कर देना, जो कभी हो ही नहीं सकता, क्योंकि इतने सारे थॉट्स 24/7 रन करते हैं। लेकिन फिर भी जब मैंने मेडिटेशन कोर्स किया तो सीखा कि मेडिटेशन अपनी थॉट्स को जानने का नाम है। विचार आना बंद नहीं होंगे और ना ही आप उन्हें रोक सकते हैं, चाहे तो ट्राई कर लीजिएगा। जितनी फोर्स के साथ आप उन्हें हटाएंगे उससे दो गुना ज़्यादा फोर्स के साथ वो वापस आएंगे। सो सिर्फ ये जानने की कोशिश कीजिए कि ड्यूरिंग ध्यान किस तरह के ख्याल दिमाग में आते हैं ताकि आप उन्हें शिफ्ट कर सकें। डेली की ये प्रैक्टिस मेरे माइंड को काम रखती है और दिन भर में काम के प्रेशर के अलावा मैं और कोई प्रेशर कभी लेती ही नहीं। ये तो खैर मेरी बात है, मुझे अपने साथ वक्त बिताना बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए मेडिटेशन करना हो, एक्सरसाइज करना हो, सुबह का कुछ वक्त अकेले बैठना, म्यूज़िक सुनना मुझे अच्छा लगता है। और ये हम सबके साथ होता है। कुछ चीज़ें होती हैं हम सबकी ज़िंदगी में जिन्हें करने से हमें अच्छा महसूस होता है, मन शांत हो जाता है। Do try. ये लिखने और बोलने की बात नहीं है, एक्चुअल में ये ज़रूरी है। जब आप में से कोई ये कहता है ना कि मुझे आपकी तरह बनना है, तो मैं उन्हें हमेशा यही जवाब देती हूँ, प्लीज़ मेरी तरह मत बनिए, बल्कि अपनी कमियों में चेंजेस लाने की कोशिश कीजिए, खुद को इम्प्रूव कीजिए। मैं भी यही करती हूँ। ग्रो कीजिए लाइफ में और अपना बेस्ट वर्जन बनिए। कुदरत ने सबको अलग बनाया है, सब डिफरेंट पर्सनालिटीज़ हैं और यही सही है, क्योंकि अगर सभी दिखने और सोचने में एक जैसे होते तो कितनी बोरिंग लाइफ होती हम सबकी। दूसरों की लाइफ में सब कुछ अच्छा अच्छा दिखता है, लेकिन उनके अच्छा या किसी और के बुरा दिखने से भी आपकी लाइफ का स्ट्रगल आप ही को फेस करना पड़ेगा। खुद को डिस्ट्रैक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि अपनी लाइफ की बेटरमेंट के लिए अपनी जर्नी और अपने एक्शंस पे फोकस कीजिए, क्योंकि आप कल क्या थे बस उसी के साथ खुद को कंपेयर कीजिए और यही एक रास्ता है खुद में अच्छे चेंजेस लाने का। सिर्फ चीज़ों पे कंट्रोल भर छोड़ देने से ही माइंड काफ़ी पीसफुल हो जाता है, क्योंकि जब मेरे अकॉर्डिंग ही सब हो, ये चाह ही ख़त्म हो जाती है, तो आप बहुत कूल एंड काम हो जाते हैं। अदरवाइज़ हर वक्त ऐसा होना चाहिए था, नहीं हुआ, उसको मेरी बात माननी चाहिए थी, उसने नहीं सुना। इन थॉट्स की फाइट जब ब्रेन में चलती ही रहेगी तो दिमाग शांत कैसे होगा? जब हमें कंट्रोल्ड लाइफ पसंद नहीं तो दूसरों को कंट्रोल करने की कोशिश करना भी कितना वियर्ड सा लगता है।
आप बस ये कीजिए कि अपनी लाइफ का कंट्रोल अपने पास रखिए, बस उतना ही काफ़ी है। दूसरा है सिचुएशन, जो कैसी आ जाए आपको नहीं पता, लेकिन कुछ चीज़ों से हम इतने ज़्यादा अटैच्ड हो जाते हैं कि दिन रात दिमाग में भूकंप आता रहे, लेकिन उन्हें हम छोड़ना नहीं चाहते। और जितना टाइम आप उन्हें होल्ड करके रखने की कोशिश करते हैं, उतना टाइम माइंड स्ट्रेस में रहता है। कंट्रोल छोड़ दीजिए, हो सकता है थोड़ी तकलीफ भी हो, लेकिन सीरियसली उसके बाद आप बहुत रिलैक्स्ड फील करेंगे। उन लोगों के साथ बैठना, बातें करना किसी मेडिटेशन से कम नहीं होता जो आपसे बेहद प्यार करते हैं, और उस दौरान आपको दिमाग की शांति बनाए रखने के लिए कोशिश भी करनी नहीं पड़ती, वो ऑटोमेटिकली होता है। आपके अराउंड आपके सारे रिश्तों से आपकी ट्यूनिंग अच्छी हो, ये असंभव है, क्योंकि आपके बहुत करीबी रिश्ते ही ऐसे होते हैं जिनके साथ बहुत कम चीज़ों पे आपके थॉट्स मैच करते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, आप डिसएग्रीमेंट में एग्री होने का ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि उन्हें हर चीज़ में अपने साथ एग्री करने की कोशिश काफ़ी तकलीफदेह होती है। सो जो चीज़ें, जो रिश्ते ऑटोमेटिक फ्लो में चलते हैं, उन्हें बिना दिमाग थकाए आप बड़ी खूबसूरती से निभा सकते हैं। तो वहीं लगाइए अपनी सारी एनर्जी। कितना कुछ हमारे राउंड चलता है, एक के बाद एक चीज़ करना, इमोशनली कभी अप तो कभी बहुत डाउन चले जाना, हर रिस्पॉन्सिबिलिटी को दिल से निभाना, लेकिन अपनी ज़रूरतों की केयर करना हमारी प्लेट में सबसे लास्ट में क्यों आता है? इतनी फास्ट फॉरवर्ड लाइफ है कि सेल्फ केयर वाला पॉइंट लिखना ही हम भूल जाते हैं। अपनी बात करूं तो मैं तो अब नहीं भूलती, क्योंकि मुझे अब समझ आ गया है कि सबकी लाइफ उनके लिए इम्पॉर्टेंट है, तो अपनी लाइफ की भी अपनी नज़रों में उतनी ही इम्पोर्टेंस होनी चाहिए। सेल्फ केयर में हमारी बॉडी, माइंड, इमोशंस आते हैं, और जब इनकी सुनने का वक्त हम निकाल नहीं पाते तो फिर हेल्थ इश्यूज आते हैं, और हेल्थ इश्यूज आने के साथ साथ ब्लेम भी आप ही पे आता है कि आपने अपना ख्याल रखा होता तो ऐसा होता ही नहीं। सो समझिए, मैं तो जब तक आपके साथ हूँ रिपीट करती ही रहूँगी कि अपना ख्याल पहले रखिए। बहुत मुश्किल हुई मुझे ये समझने में कि अपनी रूटीन जॉब से ब्रेक लेना मेरी ज़रूरत है और हक भी, क्योंकि कुछ वक्त पहले तक मैं भी खुद को पुश करती ही रहती थी, क्योंकि मुझे लगता था कि ब्रेक लेने से मेरा प्लान डिस्टर्ब हो जाएगा, वो प्लान जो मेरी लाइफ को आरामदायक और खुशनुमा बनाता है। लेकिन जब हम कंटिन्यूसली प्रेशर में रहते हैं तो कभी ना कभी तो ब्रेकडाउन हो ही जाता है। लेकिन सच कहूँ तो कभी अपनी लाइफ को स्लो कर लेना, रुक कर गहरी सांस लेना, मन चाहा ब्रेक लेना कोई बुरी बात नहीं। जितना इम्पोर्टेंट मेहनत करना है, अपने गोल्स को अचीव करना है, उतना ही ज़रूरी है ब्रेक लेना, क्योंकि इससे हम री एनर्जाइज हो जाते हैं और आपकी प्रोडक्टिविटी और भी इंक्रीज हो जाती है।
मैं तो निकल जाती हूँ अपने दोस्तों के साथ सब काम वाम छोड़ के, और उस वक्त मैं उसी मोमेंट को एंजॉय करती हूँ। हम कितनी बार डिस्कस करते हैं कि अपनी लाइफ में हर छोटी सी छोटी चीज़ के लिए हमें ग्रेटफुल होना चाहिए, लेकिन होता है ऐसा भी कई बार कि हम इतने बुरे फेज से गुजर रहे होते हैं कि हमें अपनी लाइफ में कुछ भी पॉजिटिव नज़र आता ही नहीं। पर एक्चुअल में वही सही टाइम है हर छोटी चीज़ की वैल्यू समझने का, क्योंकि जब कुछ बड़ा नेगेटिव जोन में जा रहा होता है तो छोटी-छोटी चीज़ें भी चेहरे की स्माइल बन सकती हैं, बशर्ते उन्हें देखने का नज़रिया एक्यूरेट हो। क्योंकि जब आप सिर्फ उन चीज़ों पे फोकस करते हैं, उन चीज़ों के लिए कंप्लेंट करते हैं जो आपके पास नहीं है, तो ऑब्वियसली आप बुरा फील करते हैं। लेकिन ये फीलिंग्स भी तो आपकी लाइफ में कुछ भी इम्प्रूवमेंट नहीं ला सकती। सुबह बिस्तर से उठने से लेकर वापस बेड पे जाने तक एटलीस्ट ऐसी तीन चीज़ों के बारे में ज़रूर सोचिए जो आज आपके पास हैं और नहीं होती तो शायद आप उदास होते, और उनके लिए शुक्र कीजिए, मन शांत हो जाएगा। दिमाग को शांत रखने के लिए भी आप में करेज होना चाहिए खुद को टॉक्सिक इन्वायरमेंट से बाहर निकालने का। कई बार हम बहुत डरते हैं, अपनी सही बात को कहने की भी हिम्मत जुटा नहीं पाते, और इसीलिए गलत को बर्दाश्त करना हमारी ज़रूरत बन जाता है। और पीसफुल रहने के लिए अपना पॉइंट रखना बहुत ज़रूरी होता है, और ये काम आप बहुत ही सिंपल वे में कर सकते हैं। अग्रेसिवली कही गई किसी भी बात का कोई इम्पैक्ट नहीं होता। सही वक्त पे सही शब्दों का इस्तेमाल आपकी पर्सनालिटी को और भी इम्प्रूव करता है। यानी कि सच बोलने के लिए ज़्यादा शब्दों की ज़रूरत नहीं होती, और धीमी आवाज़ में बोला गया सच भी सच ही रहता है। अपनी एक्चुअल पर्सनैलिटी को इग्नोर करना काफ़ी मुश्किल होता है। सो रो लीजिए जब आपका रोने का मन चाहे, लेकिन याद रखिए कि दुनिया में शोर बहुत है, सही भी बहुत है और गलत भी बहुत है। जिसके पास जो है वो आपको वही प्रोवाइड करेगा। लेकिन मैं सिर्फ इतना कहूँगी, मुझसे बेहतर मेरा दर्द और मेरी खुशी कोई समझ नहीं पाएगा। ज़िंदगी बहुत छोटी है, सो इसे सिर्फ सुकून तलाशते हुए मत गुजारिए, वो आप ही के पास है। जब आपको खुद से प्यार हो जाएगा तो आप उसे हर पल महसूस कर पाएंगे। बस खुद से प्यार कीजिए और अपनी कंपनी इंजॉय कीजिए, एंड प्रॉमिस मी, आपके अंदर जो आपके जैसा है उसे मरने नहीं देना। उलझते सुलझते हुए भी मन शांत रहना चाहिए। अगली कविता का टाइटल बता देती हूँ, कंप्लीट नहीं हुई अभी, कंप्लीट हो जाएगी तो किसी वीडियो में ज़रूर शेयर करूँगी। मैं अपने आप से बातें करती हूँ, सुलझाती हूँ कितनी बार ये ताने बाने, और फिर खुद ही उनमें उलझती हूँ। मैं अपने आप से बातें करती हूँ। चलिए मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.